भीगे चने, बादाम और किशमिश खाने के फायदे इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। अगर आप चना भिगो कर खाते हैं और बादाम किशमिश तो आपको क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है। भीगे चने में पोषक तत्व, भीगे चने में जो है पोषक तत्व क्या-क्या मिलते हैं। भीगे चने में fibre, calcium, carbohydrate, protein, iron और विटामिन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। बादाम में पोषक तत्व क्या है? बादाम में calcium, vitamin E, fibre, omega six fatty acid, potassium, magnesium, omega three और जिंक मौजूद होता है। किशमिश में पोषक तत्व, किशमिश में क्या पोषक तत्व है? किशमिश में carbohydrate, iron, phosphorus, magnesium, vitamin C, protein, potassium जैसे तत्वों से भरपूर होता है। भीगे चने, बादाम और किशमिश खाने का फायदे देखिए। सबसे पहले देखते हैं क्या है, खून की कमी करे दूर। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आपको भीगे चने, बादाम और किशमिश का एक साथ सेवन करना चाहिए। जी हाँ, इसमें पाए जाने वाला आयरन शरीर में हीमोग्लोबिन के लेवल को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे खून की कमी दूर होती है। कब्ज में फायदेमंद। अगर आप कब्ज की समस्या से परेशान हैं तो आपको भीगे चने, बादाम और किशमिश का एक साथ सेवन करना चाहिए। जी हाँ, इसमें पाए जाने वाला फाइबर मल त्याग को आसान बनाता है और कब्ज की समस्या को दूर करने में मदद करता है। इम्यूनिटी को करे बूस्ट। अगर आप इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं तो आपको भीगे चने, बादाम और किशमिश का एक साथ सेवन करना चाहिए। जी हाँ, क्योंकि इस मिश्रण में विटामिन सी और विटामिन ई पाया जाता है, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करने में मदद करता है, जिससे आपका मौसमी बीमारियों से बचाव होता है। त्वचा को रखे स्वस्थ। अगर आप भीगे चने, बादाम और किशमिश का सेवन करते हैं तो यह त्वचा को लाभ पहुंचाता है। जी हाँ, क्योंकि इस मिश्रण में विटामिन ई पाया जाता है, जो त्वचा को स्वस्थ रखने में और त्वचा को ग्लोइंग बनाने में मदद करता है। दिल को रखे स्वस्थ। अगर आप भीगे चने, बादाम और किशमिश का एक साथ सेवन करते हैं तो यह दिल को स्वस्थ रखने में मदद करता है। जी हाँ, क्योंकि इसमें पाए जाने वाला गुण कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है, जिससे हार्ट अटैक, स्ट्रोक जैसी बीमारी का खतरा कम होता है।
हड्डियों को बनाए मजबूत। अगर आप भीगे चने, बादाम और किशमिश का एक साथ सेवन करते हैं तो हड्डियों को लाभ पहुंचता है। जी हाँ, क्योंकि इसमें कैल्शियम पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है और हड्डियों से जुड़ी परेशानियों को दूर करने में मदद करता है। जैसे कि आप जानते हैं, जैसे ही आपको जोड़ों में दर्द होता है, घुटनों में दर्द हो गया, पीठ में दर्द हो गया, या आपको जो है हिप ज्वाइंट हो गया, कमर दर्द हो गया, तो डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपको क्या करते हैं, एक पेन किलर दे देंगे, आपको कैल्शियम दे देंगे, आयरन दे देंगे, ठीक है। तो कैल्शियम का गोली खाने से बढ़िया है कि आप कैल्शियम किसमें मिलता है वो चीज़ें खाएं, ठीक है। चलिए, शरीर को रखें एनर्जेटिक, मतलब कि एनर्जी कैसे बना रहेगा शरीर में। अगर आपको कमजोरी महसूस हो रही है तो आपको भीगे चने, बादाम और किशमिश का एक साथ सेवन करना चाहिए। जी हाँ, क्योंकि इस मिश्रण में पाए जाने वाला आयरन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट शरीर को एनर्जी बना के रखता है, ठीक है ना। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा, जानकारी अच्छा मिली तो वीडियो को लाइक कीजिए और, और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।